प्यारे दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी के सामने कक्षा 10 विषय सामाजिक विज्ञान का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और viral पेपर लेकर के आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, अगर आपका भी अर्धवार्षिक परीक्षा हो रही है तो आज की वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में इस पूरे पेपर का सॉल्यूशन कराने वाला हूँ। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और viral पेपर है दोस्तों, बहुत सारे जिलों में ये आया हुआ है और देख सकते हैं पेपर का कोड आप लोग एस जी कोड का पेपर है। तो चलिए दोस्तों, इस पूरे पेपर का सॉल्यूशन करते हैं। एक एक प्रश्न मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आप भी चेक कर लेना कितने आपके सही होते हैं। और आपके एग्जाम में अगर ये पेपर आ जाएगा ना तो इसे आप दो से ढाई घंटे में ही कर देंगे, अगर आज की इस वीडियो को पूरा आप देख लेंगे, क्योंकि आपको पहले से आता रहेगा, बस एग्जाम में जाएंगे सीधा छाप देंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और पूरे पेपर का सॉल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए निर्देश दिए गए हैं, प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। दूसरा है प्रश्न पत्र दो खंडों, खंड आ तथा खंड बा में विभाजित है। तीसरा है खंड आ में बहुविकल्पीय प्रश्न एवं खंड बा में वर्णनात्मक प्रश्न हैं। ठीक है, चलिए आपका खंड आ स्टार्ट होता है बहुविकल्पीय प्रश्न। चलिए अब एक एक प्रश्न को हम सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से किसने गुप्त संगठन यानी यंग इटली को बनाया? तो यंग इटली बनाया था दोस्तों ज्यूसेपी मेस्सिनी ने। अगला है, निम्न में से किसे अठारह सौ इकहत्तर में जर्मनी का प्रथम सम, प्रथम सम्राट घोषित किया गया? तो प्रथम सम्राट विलियम प्रथम को घोषित किया गया था। ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। थोड़ा और जूम कर लेते हैं, आपको क्लियर दिखे एकदम साफ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? तो असीमित राजतंत्र था। ठीक है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। अगला है दोस्तों, ब्रिटेन में कॉर्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? तो बड़े-बड़े उद्योगपति और शहरी लोग विरोध कर रहे थे, यानी ऑप्शन डी आपका सही होगा, शहरी लोगों का विरोध। ठीक है, अगला है, सन उन्नीस सौ चौरानवे में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? ठीक है, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जो है दोस्तों वो अमेरिका में आयोजित कराया गया था सन चौरानवे में। अगला है, निम्न में से कौन सा विषय संघ सूची में है? तो संघ सूची में दोस्तों प्रतिरक्षा है। ठीक है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। अगला है दोस्तों, श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है? तो सिंहली, सिंहली समुदाय बहुसंख्यक है। अगला है, निम्नलिखित देशों में कहाँ संघात्मक शासन नहीं है? किस देश में संघात्मक शासन नहीं है? बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आप सभी का डी, श्रीलंका। ठीक है, श्रीलंका में संघात्मक शासन नहीं है। अगला है, महात्मा गांधी का विचार क्या था? कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, गलत बात है। धर्म और राजनीति अलग-अलग हैं, गलत बात है, इनमें से कोई नहीं। तो उनका विचार ये था दोस्तों कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। नौवें का ऑप्शन ए आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है? यानी लोकतांत्रिक व्यवस्था में क्या-क्या चीज़ें होती हैं? पहली बात तो पारदर्शी शासन होता है, उत्तरदायी शासन होता है, वैध शासन भी होता है, यानी इनमें से सभी आपका करेक्ट है ऑप्शन डी। ठीक है, अगला है दोस्तों, निम्न में से किस राज्य में सोपानी खेती की जाती है? सोपानी या इसी को कहते हैं सीढ़ीदार खेती। क्या कहते हैं? सीढ़ीदार या सोपानी खेती। तो ये उत्तराखंड में की जाती है, ऑप्शन सी सही है। अगला है, निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? तो रबी की फसल यहाँ पर दोस्तों मुझको चना ही दिख रहा है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट है। अगला है, मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनाजाइट रेत में दोस्तों थोरियम पाया जाता है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में यूज करता है? तो चूना पत्थर कच्चे माल के रूप में सीमेंट उद्योग में काम आता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला है, निम्न पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज में किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? तो भारत से बेहतर दोस्तों श्रीलंका की स्थिति है। ठीक है, पंद्रहवें का सी आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन सा खनिज धात्विक है? बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा खनिज धात्विक है? तो लौह अयस्क, ये आपका धातु है। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला है दोस्तों, एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? एंथ्रासाइट का संबंध किस खनिज से है? तो करेक्ट आंसर होगा कोयले से। ठीक है, एंथ्रासाइट का संबंध किससे है दोस्तों? कोयले से, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला देखते हैं दोस्तों, वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो ये आता है दोस्तों आपका प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत, ऑप्शन ए आपका एकदम करेक्ट आंसर है। अगला है, निम्न में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई? तो 1970 में की गई थी। अगला है, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्न में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है? तो उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर निर्धारित किया जाता है। ठीक है, इस तरीके से आपके 20 एमसीक्यूज हो चुके हैं। अब देखते हैं खंड बा आपका वर्णनात्मक प्रश्न। वर्णनात्मक प्रश्न में पहला है, 18वीं शताब्दी के अंत में भारत से कपड़ा निर्यात में गिरावट क्यों आई, कारण बताना है। अथवा में जर्मेनिया और मारियान कौन थे, जिस तरह उन्हें चित्रित किया गया था उसका क्या महत्व है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है, भारत में राजनीतिक क्षमता के विकेंद्रीकरण के पीछे क्या मूल सोच थी? अथवा में भारत में केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता के बंटवारे की किन्हीं दो विशेषताओं को लिखिए। तीसरा प्रश्न है, ऊर्जा के नवीकरणीय और अनवीकरणीय स्रोतों को समझाइए। अथवा में रॉलेट एक्ट क्या था, इसके प्रमुख नियम क्या थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से आप क्या समझते हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के क्या फायदे हैं? अथवा में भारत में पाई जाने वाली किन्हीं तीन प्रकार की मिट्टियों का उल्लेख कीजिए। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखिएगा दोस्तों, पहला प्रश्न है, सत्याग्रह का क्या अर्थ है, महात्मा गांधी जी द्वारा चलाए गए किन्हीं तीन आंदोलनों का वर्णन कीजिए। अथवा में फ्रांस की क्रांति क्या थी, इसके क्या कारण थे, इसका यूरोप पर क्या प्रभाव पड़ा। छह अंक वाले क्वेश्चन है दोस्तों सारे क्वेश्चन। अगला है, भारतीय समाज में जाति प्रथा अभी भी प्रचलित है, इसके क्या कारण है, इसको समाप्त करने के लिए दो उपाय बताना है, छह अंक मिलेंगे। अथवा में राजनीतिक दलों के किन्हीं छह प्रमुख कार्यों का उल्लेख करें, छह अंक आपको मिलेंगे। इस तरीके से दोस्तों ये आपके दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय क्वेश्चन हुए। आप सभी को इसका आंसर चाहिए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी सौ प्लस लाइक करा दो, मैं तुरंत इसका आंसर करवा दूंगा। अगला है दोस्तों, चावल की खेती के लिए आवश्यक भौगोलिक परिस्थितियों का उल्लेख कीजिए। भारत में चावल उत्पादक किन्हीं तीन राज्यों के नाम आपको बताना है। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में भी।
अगला है, मृदा अपरदन से आप क्या समझते हैं, इसे रोकने के लिए कोई चार उपाय बताइए। आठवां प्रश्न है, बहुउद्देशीय परियोजनाओं से होने वाले लाभ और हानियों की तुलना करें अथवा में असंगठित क्षेत्रों के श्रमिकों की समस्याओं की विवेचना कीजिए। अब देखते हैं दोस्तों मैप रिलेटेड क्वेश्चन, मानचित्र कार्य बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो कहाँ हुआ था? कलकत्ता में हुआ था, तो पश्चिम बंगाल में दर्शा देंगे। अगला है वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा, तो दांडी में तोड़ा था, जो कि कहाँ है दोस्तों? गुजरात में है, तो गुजरात में इसे आप दर्शा देंगे। अगला है वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, तो अमृतसर। अमृतसर कहाँ है दोस्तों? पंजाब में है, तो पंजाब में इसको दर्शा देंगे, ठीक, पंजाब के नक्शे में। अगला है वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह हुआ था, तो चंपारण बिहार में हुआ था, तो चंपारण और इसको दर्शाएंगे बिहार राज्य में, ठीक है। अगला है दोस्तों वह स्थान जहाँ चौरी चौरा की घटना हुई, तो गोरखपुर में हुई थी, गोरखपुर जो कि कहाँ है? यूपी में है, ठीक। अब देखते हैं दोस्तों बी नंबर, दिए गए भारत के मानचित्र पर निम्न को दर्शाना है। उत्तर प्रदेश की राजधानी आपको आर के द्वारा, ठीक है, तो लखनऊ को दर्शा देंगे जो कि यूपी की राजधानी है, लखनऊ को आर से दर्शा देंगे। नर्मदा नदी पर बना एक बांध जो कि सरदार सरोवर बांध है, बहुत सारे बांध हैं लेकिन आप सरदार सरोवर बांध को दर्शाएं, ज़्यादा पॉपुलर बांध है, इसको आपको दर्शा देना है इस चिन्ह द्वारा, ठीक है। अगला है दक्षिण भारत की एक नदी आपको इस चिन्ह द्वारा कावेरी को दर्शा सकते हो, गोदावरी को दर्शा सकते हो, कृष्णा को दर्शा सकते हो, महानदी को दर्शा सकते हो, दक्षिण भारत की प्रमुख नदियां हैं। अगला है भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य, तो जूट उत्पादक राज्य में आप पश्चिम बंगाल दर्शा सकते हैं, ठीक है, पश्चिम बंगाल को। अगला है दोस्तों भारत का एक परमाणु ऊर्जा केंद्र आपको इस चिन्ह द्वारा आप नरौरा को दर्शा सकते हैं, नरौरा परमाणु ऊर्जा केंद्र, या फिर आप तारापुर को भी दर्शा सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों ये पूरा पेपर मैंने हल करा दिया है। उम्मीद करता हूँ इस पेपर का एक एक पोर्शन आपको समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के पास शेयर करें। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।